अबोटिय। अपने कपड़े में खाने में हर चीज में बहुत नॉन सेलेक्टिव नॉन सेलेक्टिव प्रिफरेंशियल जो प्रिफर चीजे उसमें यह सेलेक्टिव जैसे कि आप पार्टी में so non selective for non selective cox inhibitor prefer for preferential cox 2 inhibitor selective for selective cox 2 inhibitor and up for a for analgesic second a for antipyretic then p for poor anti-inflammatory action analgesic antipyretic with poor anti-inflammatory action okay so nimmi आगे पूछ रही होती है अपने चोटे वाले भाई प्यारा से कि यह हैं क्या हाँ तो वो प्यारा रिप्लाई कर रहा होता है निमी दी AC में इटो जो इटो है उसके पती को सब लोग इटो इटो ही बुलाता है मैंने पहले बता चुकियो निमी दी AC में इटो निमी दी स लड़के को क्या कह दिया इसने परे कह दिया बस निमोनिक सो याद करने के लिए क्या सिल्डी काम कर रहे हैं इटो परे वरे हैं क्या कि आप गर्मी नहीं सन कर पा रहे हैं तो उसका पती रिप्लाई कर रहा होता है कि ऐसी बात नहीं है कि मैं परा वरा हूँ बस मैं यहां बैटे बैटे मैंने आज क्या किया है पैड मैन मुवी दो बार देख ली है पैड मैन BD BD for twist daily तो दो बार आज मैंने यह काम कर ली है पैड मैन BD फिर वो और कहता है कि ऐसा करने से क्या हुआ है मैं AC में बैठा तो मेरा पारा भी नहीं बढ़ा पारा नहीं बढ़ा तो यह तीन क्लासिफिकेशन ऐसे कंप्लिट होते हैं तो फिर इसके ड्रक्स के नाम देख लेते हैं निमी for निमिसुलाइट D for Daclofenac AC for Eclophenac Mee for Meloxicam Eto for Eto-Dalac and then second is Silly Eto-Pare Celecoxib Eterococib Pare for Paracocib okay now the third one is Para-Aminofenol Derivative P for Para A for Aminofenol and D for Derivatives यह man for कुछ भी नहीं है बस लड़का बता रहा होता है तो Padman की मैंने देख लिया है यहां से यह याज रखते हैं उसका पतिये चीज़ बता रहा होता है man बता रहा होता है and the second is Benjoxajosin Derivatives B for Benjoxajosin D for Derivatives तो इसमें क्यों से रखते हैं Para-Aminofenol Derivatives में होता है Para Para for Paracetamol and इसमें होता है Nefopam Nahe for Nefopam Now the last classification is Non-Selective Cox Inhibitor तो यह थोड़ा सा बड़ा classification है तो और अपने चोटे भाई निमी के चोटे भाई को वो बता रहा होता है उसका पती इटो बता रहा हुता है कि आज मैंने पता है क्या देखा है मैंने AC में बैठते-बैठते एक add देखा है जिसमें जो fena नहीं होता है fena देता है जो ino नहीं होता है जो fena बहुत सारा देता है जो gasm पर प्याजाता है तो उन लोगों में उस company में जो काम करते हैं, उनकी salary जो होती है, बहुत pro होती है, pro salary प्यारा को बता रहा होता है, pro salary प्यारा, तो AC में मैंने क्या देखा, add देखा, जो phena ino, जो phena नहीं देता है, बहुत ino, वो लोगों की salary क्या होती है, बहुत pro salary होती है, प्यारा, बहुत pro salary होती है, प्यारा क E for inolic acid derivatives, P for propionic acid derivatives, salary for salicylate and para for pyrazolone derivatives, okay? last one is, now the, उसके बाद क्या होता है, निमी गई होती है, mall में shopping करने, तो अपने अब्बू और अपनी मा के साथ गई होती है, तो वो लोग actually इंडिया के बहार रह रहा होते हैं, तो उसकी वो लोग shopping करते हैं, पुरा उसके अब्बू जो होते हैं, वो P.O.P. खरीते हैं, और नहीं मा, इंडिया के पैसे नहीं देना है, मा, 10 pounds देना है, इंडिया के पैसे नहीं देना है, तो और उसके साथ निमी क्या कह रही है, तो अपने अब्बू को कह रही होती है, अब्बू जो भी आटा ले रहा हैं, वो नाप के फ्लोर लीजेगा, जैसा कि as आपने P.O.P. लिए क्योंकि घर में बॉत लेके जो रहा होता है, तो लोग प्यो पी भी खरी लेता है, तो जैसे कि आपने P.O.P. नाप के लिए ता वैसे नाप के फ्लोर लीजेगा, विना बरबादी होगा तो इंडिया का नहीं मा, इंडो, एंडो, अंडो, मेथासीन, के, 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 टो, प्रोलैक, ना, for NABY, मुटो, मा, for Miphenomic Acid, M for Miphenomic, EA for Acid, okay, now the third one is Nolik Acid Derivatives में के यह 10 Pounds, 10O, OxyCAM, Pound, Pyroxyam, ठीक है, यहां पर OxyCAM, 10O, OxyCAM, and Pound for Pyroxyam, यहां पर क्या है, अबू, यहां पर यह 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 आईबू है, इसको बस निमोनिक की तरा बनाने के लिए, इसक A for Naproxen, K for Ketoprofen, Floriflor, Floribiprofen, and S for Aspirin, P for Phenylbutazone, O for Oxyfenbutazone, P for Propyfenazone, तो अच्छा हम इसे ऐसे भी कर सकते हैं, कि Phenyl Oxy Pro, जो आपने Phenyl लिया था, उसको नाब के लिए लिएगा, Phenyl Oxy Pro, जो Oxygen वाला Phenyl था, वो बहुत ही प्रो Phenyl था, तो आटा आप ना पियेगा, जैसे कि आपने Phenyl ना पा था, वो जो Oxygen वाला Phenyl था, So, hope you like the video, if you like the video, then tell your friends and family about the content, and spread the knowledge, and do comment in the comment section if you have any curie, thank you for watching.